फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए नाश्ते की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे देखते ही आपको बस खाने का मन करेगा। देखने में इतनी सुंदर है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। और इसे बनाने के लिए ना हमने मैदा का यूज किया है, ना ही चावल के आटे का यूज किया है, ना ही किसी भी तरह के आटे का यूज किया है। बनाने में बहुत ही सिंपल है, खाने में बहुत ही यूनिक है और टेस्टी है। Hello friends, welcome to my channel. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल में लिया है थ्री फोर्थ कप बेसन। तो बेसन पतला, मोटा, दरदरा कैसा भी ले सकते हैं आप। और आधा कप मैं इसमें डालूँगी सूजी। तो सूजी आपको यहाँ पे बारीक वाली लेनी है और अगर मोटी वाली है तो आप मिक्सी में पीस कर उसको थोड़ा सा पतला या दरदरा कर सकते हैं। तो मैंने थ्री फोर्थ कप बेसन और आधा कप सूजी ली है। आधा कप मैं इसमें डाल रही हूँ दही। तो दही आपको खट्टा लेना है और अगर दही नहीं है तो दही की जगह आप छाछ भी ले सकते हैं। उससे क्या होगा ना, हमारी जो रेसिपी है वो सॉफ्ट बनेगी, उसमें हल्का सा खट्टापन भी आएगा। अब इन सभी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और दही आपको बहुत ज्यादा यूज नहीं करना है क्योंकि हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे, इसलिए पहले दही को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद जितनी क्वांटिटी की हमें पानी की जरूरत पड़ेगी उतना पानी हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे। फ्रेंड्स, पानी आपको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ही डालना है ताकि गुठलियां ना पड़े, क्योंकि बेसन के लम्स पड़ जाते हैं। आप चाहें तो बेसन और सूजी को मिला के छान भी सकते हैं। और आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से घोलती जा रही हूँ। और घोलने के बाद में हमें इसका एक पतला सा बैटर बना लेना है। और अगर बीच बीच में कुछ लम्स आ रहे हैं बेसन के या सूजी के तो आप चम्मच की सहायता से उसको डिसॉल्व करते रहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बैटर को थोड़ा सा पतला रखूंगी क्योंकि हमने इसमें सूजी भी डाली है और सूजी थोड़ी देर बाद में फूलेगी, इसकी वजह से जितना भी पानी हमने डाला है वो ऑब्जर्व हो जाएगा और बैटर हमारा थिक हो जाएगा। तो अभी मैं इसको जितना बैटर हमें थिक चाहिए उससे थोड़ा सा ज्यादा पतला रख रही हूँ ताकि बाद में हमें इसमें पानी नहीं डालना पड़े। कोशिश कीजिए कि एक ही बार आप इसमें पानी डालें। और ये देखिए बैटर हमारा एकदम तैयार हो गया है। अब इसको रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह से रेस्ट करने के लिए। आधे घंटे के लिए मैंने बैटर को ऐसे ही रख दिया था। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अगर तीखा ज्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी ज्यादा यूज कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। बढ़िया कलर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लेकिन अगर आप खाने वाला सोडा यूज कर रहे हैं तो हल्दी पाउडर को स्किप कर दीजिए क्योंकि खाने वाला सोडा और हल्दी पाउडर जब रिएक्ट करता है तो उसका लाल कलर बन जाता है, तो बैटर हमारा लाल हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक। एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल। मैं सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप कोई सा भी ऑयल यूज कर सकते हैं। और बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पे मैंने डाला है काला नमक, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, तो आप काला नमक जरूर ऐड कीजिए। और अब इन सारी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स करना है और एक बार फिर से दस मिनट के लिए बैटर को हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे।
दस मिनट के बाद में एक बार बैटर को फिर से चेक कर लेंगे और ये देखिए एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला हमारा बैटर हो गया है। ना ही बहुत ज़्यादा थिक है, ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला है। इसीलिए स्टार्टिंग में हमने इसे थोड़ा सा पतला रखा था और इस तरह की फ्लोइंग कंसिस्टेंसी वाला हमें ये बैटर चाहिए। जब गिराएँ तो इस तरह के रिबन बनने चाहिए। तो बैटर तो हमारा बनके एकदम तैयार हो गया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ इनो, क्योंकि मैंने हल्दी डाली है, इसलिए मैं इसमें सोडा नहीं डाल रही हूँ तो इनो डाली हूँ और थोड़ा सा इसके ऊपर हम पानी डाल देंगे ताकि ये जल्दी से एक्टिवेट हो जाए। और उसके बाद क्विकली आपको इसको इस तरह से मिला लेना है ताकि पूरा इनो बैटर के अंदर अच्छे से मिल जाए। इनो डालने के बाद में दो मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसके अंदर अच्छे से एयर बबल बन जाए। और मैं आपको दिखाऊँगी कितना फ्लफी हो गया ये देखिए, बहुत ही फ्लफी हो जाता है बैटर, कितना अच्छे से फूल गया पूरा बाउल हमारा यहाँ पे भर गया है। अब कर लेते हैं आगे की प्रिपरेशन। अब मैंने यहाँ पे दो सेम साइज़ के बाउल ले लिए हैं, इसे हम इस तरह से ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे अंदर से चारों तरफ़ से। और अगर आपके पास इस तरह के बाउल नहीं है तो आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं, छोटे साइज़ की या मीडियम साइज़ की कटोरी लेनी है आपको। और दो इस तरह की कटोरी लेनी है, कांच की या फिर स्टील की, कुछ भी ले सकते हैं आप। तो उसकी साइज़ इतनी होनी चाहिए कि इस कटोरी में फिट बैठ जाए। इसे भी हम बाहर की तरफ़ से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इसे इस तरह से दूसरे बाउल के अंदर फिट बिठाना है। तो छोटी लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा ताकि जो हमारी बाउल की शेप है वो बहुत ही अच्छे से आएगी। तो इस तरह से मैंने दोनों कटोरियों को ग्रीस करके दोनों बाउल्स के अंदर डाल दिया है और ये जो बैटर है, ये देखिए आप कितना अच्छे से हो गया, बहुत सारे झाग और बबल्स आ गए हैं। इस बैटर को हम पोर कर देंगे इन दोनों बाउल्स के अंदर। ये देखिए तो जो कटोरियाँ हमने डाली है इसके अंदर, वो पूरी तरह से फिल होनी चाहिए बैटर से। मतलब इस तरह से आपको पूरी कटोरियों को अच्छे से ढक देना है बैटर से। ये देखिए, मैं जैसे जैसे कर रही हूँ, आपको बिल्कुल वैसे ही करना है। बस आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आप जो कटोरियाँ इसके अंदर रखने वाले हो, वो साइज़ में छोटी हो और बैटर से पूरी तरह से ढक जाएँगी, इतनी होनी चाहिए, तभी हमारी जो कटोरियाँ बनेंगी इसकी बैटर की वो बहुत ही सुंदर बनेंगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा टैप कर दिया है इसको और अब इसे करेंगे हम स्टीम। अब ये मैंने लिया है ढोकला स्टैंड, इसमें मैंने तीन ग्लास रखे हैं, थोड़ा सा पानी डाल दिया है। वैसे तो मेरे पास ढोकला प्लेट है, बट मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जुगाड़ किया है और इसके ऊपर ये बड़े बड़े छेद वाला स्टैंड रख दिया है और इसके ऊपर हम रखेंगे हमारे जो बाउल जिसमें हमने बैटर भर के तैयार कर रखा है। तो आप चाहें तो किसी बड़े बर्तन में, कढ़ाई में या भगोनी में भी इसको स्टीम कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दोनों बाउल रख दिए हैं और अब इसे स्टीम कर लेंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तो ये देखिए बाउल वाला ढोकला हमारे यहाँ पे अच्छे से स्टीम हो चुका है। चारों तरफ़ से नाइफ से हल्का सा इसे लूज कर लेंगे और हल्का सा टैप करके इसे बाहर निकाल लेंगे। बस थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजिए और उसके बाद हमने जो ये कटोरी डाली थी इसे भी हम निकाल लेंगे बहुत ही सावधानी से, नहीं तो हमारा ये dhokala bowl टूट जाएगा।
और ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा परफेक्ट बाउल बनके तैयार है, dhokala bowl. अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से कटे हुए और उबले हुए आलू। थोड़े से बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे हम इसमें। तो फ्रेंड्स, ये चाट है, इसमें आप कुछ भी अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं। और थोड़े से मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कटे हुए टमाटर, बिल्कुल बारीक बारीक काट के डालने हैं आपको। साथ ही में इसमें डाल देंगे हरे धनिए की चटनी, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाला है फेंटा हुआ दही दही खट्टा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ ढेर सारा धनिया। इसके अलावा आप इसमें चाहें तो स्प्राउट भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ इसके ऊपर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। इससे इस चाट का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया और चटपटा सा हो जाएगा। और अब इसे गार्निश कर दूँगी कटे हुए टमाटर, आलू और प्याज से। आप चाहें तो अनारदाना या फिर सेव से भी इसे गार्निश कर सकते हैं। तो ये हमारा dhokala bowl बनके तैयार हो गया है। एक तरह की चाट ही है और बिल्कुल डिफरेंट चाट है। ढोकले को इस रूप में कभी किसी ने नहीं बनाया होगा। बहुत ही टेस्टी लग रहा है खाने में और एकदम सुपर सॉफ्ट है। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ टमाटो केचप। आप इसकी जगह इमली की खट्टी मीठी चटनी भी डाल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगेगा उससे, क्योंकि हमने हरे धनिया की चटनी भी डाली है तो बैलेंस हो जाएगा सारा फ्लेवर। तो फ्रेंड्स, जब भी आपके घर में इस बार किटी पार्टी होना, आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करना। आपकी किटी की फ्रेंड एकदम सरप्राइज हो जाएँगी इसे देखते ही। और अब मैं आपको इसको काट के दिखाती हूँ। ये देखिए, काटने में एकदम सॉफ्ट है और ये बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा जैसे एक चाट वाला केक है, जिसके आप छोटे छोटे पीसेस काटेंगे और बस एकदम माउथ वाटरिंग रेसिपी है। एक बार इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। और आई होप you guys आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। मुझे कमेंट करके जरूर बताना आपको कैसी लगी। और आप कौन से शहर से मेरी रेसिपी देख रहे हैं वो भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन के भी जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको ऐसी बढ़िया बढ़िया रेसिपी सबसे पहले मिल जाए। और अब आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम हैंडल है Renu tadka kitchen corner, तो जल्दी से जाके फॉलो कीजिए। और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।